Hi guys, welcome to the foodie followers. तो आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही कम मिर्च मसाले में बनने वाली dahi bhindi. बिल्कुल राजस्थानी पारंपरिक तरीके से हम बनाएंगे, बनाने में बहुत इजी है। तो आइए जल्दी से रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए हमें चाहिए सबसे पहले फ्रेश भिंडी। तो मैंने यहाँ पे 500 ग्राम भिंडी ली है और अब मैं भिंडी के ऊपर और नीचे वाले सिरे को हटाकर बीच में से एक कट लगा लूँगी और सारी भिंडियों को इसी तरीके से रेडी कर लूँगी। और अब हम इन्हें शैलो फ्राई करेंगे एक पैन में। तो भिंडियों को हमें पूरा कुक नहीं करना है, 70% तक ही कुक करना है, क्योंकि बाकी बची हुई जो कुक होगा वो हम ग्रेवी में करेंगे, जो हम दही वाली ग्रेवी बनाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पर भिंडी रेडी है। तो हम सारी भिंडियों को निकाल लेंगे और साइड में रख देंगे। सारी भिंडियाँ रेडी है। तो चलिए अब हम बनाते हैं जल्दी से दही का मसाला। तो इसके लिए एक पैन में लीजिए 2 टेबल स्पून ऑयल, उसमें डाल दीजिए 1 टीस्पून क्यूमिन सीड्स यानी कि जीरा, साथ में थोड़ा सा हींग पाउडर और 1 tablespoon ginger and green chilli paste यानी कि अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट। अच्छे से अदरक और हरी मिर्च के पेस्ट को हम पकाएंगे। उसके बाद में इसमें हम डाल देंगे फाइनली चॉप्ड अनियन। तो यहाँ पर मैंने 2 मीडियम साइज़ अनियन लिए हैं, क्योंकि हमें मसाला अच्छे से बनाना है। भिंडी और मसाले की जो क्वांटिटी है उसमें हम ये देखिए हमारी जो ग्रेवी होनी चाहिए ना दही वाली, उसकी क्वांटिटी अच्छे से होनी चाहिए। तो प्याज को हमें तब तक पकाना है जब तक कि कलर चेंज ना कर ले। तो देखिए प्याज ने अपना कलर चेंज कर लिया है। तो अब हम इसमें डालेंगे बिल्कुल कम मसाले, तो घर में मिलने वाले मसाले, 1 टीस्पून हल्दी powder, 1 tablespoon red chilli powder and 1 tablespoon coriander powder. मसाले कम ज़्यादा आप अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं। कोई गरम मसाला नहीं डालना है, कोई एक्स्ट्रा मसाले नहीं डालने हैं। बिल्कुल घर में जो इजीली अवेलेबल हम डेली रोज़मर्रा के जो मसाले यूज़ करते हैं वही डाले हैं। तो अब हम इसमें डाल देते हैं 1 cup fresh and beaten curd, यानी कि एकदम जो फ्रेश दही होता है उसे मैंने अच्छे से फेंट लिया है। और दही डालने के साथ ही हाई फ्लेम पर हमें इसे चलाते रहना है जब तक कि इसमें से बॉयल आना स्टार्ट नहीं हो जाए। अगर आप ऐसा नहीं करेंगे गाइस तो आपका दही स्प्लिट हो जाएगा और वो करी बिल्कुल अच्छी नहीं लगेगी। तो ये देखिए जब तक कि बॉयल ना आ जाए इसे चलाते रहिए। तो ये बॉयल आ गया है। तो अब मैं इसे ढककर पकने के लिए छोड़ दूंगी जब तक कि ऑयल की एक अच्छी लेयर ना आ जाए ऊपर।
तो ये देखिए ऑयल की बहुत अच्छी लेयर आ गई है, मसाला रेडी है। तो अब इस स्टेज पे हम डालेंगे नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालिए। तो आप नमक मिला लीजिए अच्छे से। और बस अब हमें कुछ नहीं करना है, मसाला बहुत अच्छा रेडी है। और तो अब हम इसमें डाल देंगे हमारी फ्राइड भिंडी। तो भिंडी डालकर अच्छे से इसे मिक्स कर लीजिए। सारे मसालों में भिंडी को अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि सारे मसाले अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए भिंडी में। और जो हमारी भिंडी 30% कुक होना रह गई थी वो भी अब कुक हो जाएगी। तो लिड लगा दीजिए और इसे पकने दीजिए 5 मिनट्स के लिए। तो मैं दिखाती हूँ 5 मिनट बाद कितनी अच्छे तरीके से ये भिंडी रेडी हो गई है। बहुत टेस्टी, बहुत इजी रेसिपी है। जो अदरक और हरी मिर्च का हम पेस्ट डालते हैं उसका बहुत अच्छा टेस्ट आता है। साथ में प्याज, दही का जो हमने इसमें खटाई दी है वो भी बहुत अच्छी लगती है। तो ट्राई कीजिए, ये बहुत ही घरेलू रेसिपी लेकिन खाने में बहुत टेस्टी। और इसे गर्मा गर्म सर्व कीजिए चपाती के साथ में, बहुत अच्छी लगती है। और ट्राई कीजिए डिलीशियस रेसिपी। और दोस्तों अगर आपने मेरा वीडियो पूरा देखा है, thank you so much. आपको वीडियो पसंद आया है तो हमें लाइक एंड सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। And thank you so much for watching my video.